प्रवर्तन निदेशालय ने सोमवार को झारखंड के एक मंत्री के सचिव के कथित घरेलू सहायक के परिसरों की तलाशी के दौरान भारी मात्रा में नकदी बरामद करने का दावा किया है। आधिकारिक सूत्रों ने यह जानकारी दी। सूत्रों के द्वारा साझा किया गया कि E D के अधिकारियों को एक कमरे में से नोटों की गड्डियों को ले जाते हुए देखा जा सकता है। जिस स्थान पर छापा मारा गया वह कथित तौर पर राज्य के ग्रामीण विकास मंत्री आलमगीर आलम के निजी सचिव संजीव लाल के घरेलू सहायक से जुड़ा बताया जा रहा है। E D के सूत्रों ने कहा कि कितनी राशि बरामद की गई है इसका पता लगाने के लिए नोटों की गिनती अभी की जा रही है और यह राशि बीस से तीस करोड़ रुपए के बीच हो सकती है। सूत्रों ने की कहा कि बरामद की गई नकदी के मुख्य रूप से पाँच सौ रुपए के नोट हैं और कुछ आभूषण भी बरामद किए गए हैं। आलम कांग्रेस नेता हैं और झारखंड विधानसभा में पाकुड़ सीट का प्रतिनिधित्व करते हैं। यह छापेमारी ग्रामीण विकास विभाग के पूर्व मुख्य अभियंता वीरेंद्र कुमार राम के खिलाफ एक धन शोधन के मामले से जुड़ी है। E D को जानकारी मिली थी कि आलमगीर आलम के मंत्रालय में भ्रष्टाचार चल रहा था। उसके बाद मंत्री के निजी सचिव के नौकर के यहाँ छापेमारी की गई। जब E D के अधिकारी वहां पहुंचे तो उन्हें नोटों का पहाड़ बरामद किया और E D भी हैरान थी, जिसके जिस शख्स को सैलरी के रूप में पंद्रह हजार रुपए मिलते हों उसके घर में इतना कैश बरामद होगा। हालांकि अब अधिकारियों ने नोट गिनने वाली मशीन और कर्मचारियों को बुलाया है और रुपयों की गिनती की जा रही है।